पंजाब सरकार ने रोडवेस बसां दे ड्राइवरां ते कंड़क्टरां दा पतावदा आ दिता हैं, इस दा ऐलान पंजाब दे ट्रांसपोर्ट मंत्री लाल जीत सिंग पुल्लर ने कीता, पुल्लर ने पंजाब रोडवेस पानवास ते पिया टीसी कॉंट्रेक्ट वर्कर यूनियन अते पंजाब रोडवेस पानवास स्टेट ट्रांसपोर्ट वर्कर यूनियन दे नमायदयां दे नाल वक्खो वक्रियां बैठकां कीतियां, जिस्तो बाद अधकारियानों हुकम दिते के मुलाजबानों आउट्सोर्स तो कॉंट्रेक्ट ते करनली नीती दा खर समय सिर मुह या करवाउन दी त्यारी विड़ देती है, पंजाब दे खेती बड़ी ते किसान प्लाइवे पाग दे वदी एक मुक्स कत्र अनराग वर्मा ने सुवे दे सारे डिप्टी कमिशनर आनू चिठियां लेके किसान आनू बिना किसे दिक्कत तो डीएपी खाद कुछ बेलोडियां वस्तु आ बेलोडियां खादा तो पियां जारे याने एस मुद दिन ते आन्विच राख देयां डीलरां ते अचन चेत चेकिंग दे होकम भी देते गए हान। वदी एक मुक्स कत्र ने डिप्टी कमिशनर आनू हदायत किती है कि डीएपी दी काड़ा बजारी ना होन दिती जावे जिहा करनवाले डिलरां खिलाफ फॉरी कारवाई किती जावे पर एह हुकम जमीनी पदर ते किन्ने के लागू होन गे एता होन किसान ही दसन गे उदर पंजाव खेती वड़ी युनिवरस्टी दे पूमिवी ग्यानिया ने हाडी दरान कंकदी फसली डियेपी दे बदल वजों होर फासफोर्स तत्ना वडियां खादा नो बदल में सरोता वजो वरतन दा सुजादता है पिये युदे उपकुलपती डॉक्टर सतवीर सिंग गोसलने के है कि डियेपी सब तो वद फासफोर्स तत्ना वली खाद है दे खेती माहिरा ने डियेपी दे बदल में सरोत वजों सिंगल ते ट्रिपल सुपर फासफेट तो इलावा जैवे का खादा वरतन लई किहा है परसों एक नवंबर नो जिते पूरी दुनिया विच वस दे हिंदू पाईचारे दे वलों दिवाली दाते हार्तू उमताम दिनार मनाया जावेगा ओठी ही एस दिन नो सिख पाईचारा बंदी छोड़ दिवस वजों मनाओदा है ते बंदी छोड़ दिवस तो पहला श्रीय कालताक साहब दे जतिदार गैनरिग बीर सिंग ने पूरी दुनिया दे विच वस दी सिख संगत नो आदेश जारी किता है कि 21 नवंबर नो जिते बंदी छोड़ दिहाड़ा है ओथे ही 1984 सिख नसल कुशी दे 40 साल पूरे होन जा रहे ने तिसिक संगत छे में पात्षा श्री गुरु हर गोबिन साहिब जीदी याद वेच केवल क्योदे दीविया नाड़ ही दीप माला करे बिजलई से जावटा ना कीतिया जान जतिदार साहिब ने कहा है कि 21 वंबनू सिर्फ साचखंड स्री हर मंदर साहिब अतिश्री अकाल तक साहिब ते ही बिजलई से जावट कीती जावेगी आतिशबाजी आद भी नहीं होवेगी पर सिक संगत अपने करान दे विच्च सिर्फ क्योदे दीविया बाल के एस देहाड़े मे सिख स्टुडेंट फेडरेशन दे लीडर करनेल सिंग पीर मोहां मदने काल लही जत्यदार साहिब दे आदेश तो पहला अकाल तक साहिब दे जत्यदार गैनर गवीर सिंग नू अपील कीती सी के एस वार बंदी छोड़े हाड़े मौके दीप माला ते आतिश बाजी ना की सिख नसल कुशी दे चाली साल पूरे हो जा रही ने ते हाली तक सिख काम नू इंसाफ ने मिले आते एस दिन जे आतिश बाजी होवेगी ता पेड़त परवारा नू तकलीफ होवेगी दिवाली मौके चलनवाले पटाकियां ते पंजाब हर्याना हाई कोट दीवी तिखी नजर है पामे पंजाब हर्याना ते चंडीगड दियां सरकारा ने समा तै कार देता है पर आपा हार साली देख देहां के जमीनी पदर ते ना हुकमा दी पालना नहीं होंदी कोई वी द दो दो कंटे सिर्फ पटाके नहीं चलाओंदा हाई कोट ने एस ता सक्त नोटिस लेंदेयां पंजाब हरे अना ते चंडीगड़ परशास नू किया कि एस वार कोई लापरवाही नहीं चलेगी हुक्मानू पूरी सकती देना लागू करवाया जावे ते जीड़ा पटीशन क दवाली वाली रात नो आठ तो दास वजे तक सिर्फ ग्रीन पटाके चलाओंदा समा तै किता गया केंदर सरकार दे वलों पिछले दिनी जड़ी सतर साल तो वद उमर दे बजुर्गां दे लेई सेत योजना दा एलान किता गया सी उसनू कल लागू कर देता है पारदी पर सालां दे विछ मुफ्त इलाज मिलेगा आज उश्मान योजना नार्सबंदत कार्ड दिते जानगे इस दर्मयान पीम मोदी ने दिली ते पच्छमी बंगाल दे सारे बजुर्गां तो माफी भी मंगी कहने मैं तो आड़ी सेवा नहीं कर सकदा तो आड़ी दुखदा दे स समझदा हां पर तो आड़ी सूबियां दियां सरकारा ने एस योजना नो लागू करन तो इनकार कर देता है एस योजना दे तहत हर साल सतर साल तो वादो मरदा कोई वी बजुर्ग पांज लख तक दा इलाज मुफ्त करवा सकदा है ते मुफ्त इलाज ली कोई वी शर्त न देश ते सतर साल तो वादो मरदे तकरीवन छे करोड बजुर्गन फायदा होवेगा श्रोमनी गुर्द्वारा परबंदक कमेटी दे पर दा आन दी चोन तो बाद श्रोमनी अकाली दल दे तनखाईया पर दा अन सुखबीर सिंग बादल दा लंगी शाम पहला ब्यान आया सुखबीर बादल ने जित्थे श्रोमनी गुर्द्वारा परबंदक कमेटी दे मेंबरा नू वदाई देती उथे ही पंथ वरोधियां ते जम के नजला वी चाड़िया सुखबीर ने किहा कि सजी पीसी नू मैं मुबार्क बाद देना चौन दा ते तै दिलों को टान कोट सुखबीर बादल ने अल्जाम लाया कि पिछले लगपग डेड़ दहाकी तो खालसा पंथ नू आग्गु रहत करन दी डूंगी साजश रची जा रही है पंथक सफां दे विचे केंदे पंथ दी वाहिद नुमाएंदा जथिबंदी श्रोमनी अकालीदन नू बदनाम करन ते पंथ दर्दियां दे मना विच उना दी अपनी ये जथिबंदी विरुद शक खड़ा करन ली एक वड़ा ते जहरीला कूर पर चार तंतर दन रात काम कर रहे हैं पर केंदे कलंगी तर पात्षा ने अपने पंथ दे सिरते अपनी मेर दाहाथ रख्या ते कौम नू इतिहासिक ते बे मिसाल जित दवाई है ते एसाब गुरु साहिब दी किरपा दी लीला है फेस्बुक ते सुखवीर बादल वलो पाई इस पोस्ट ते लोकां दे वक्खो वक्रे परती करमाई हन कोई सुखवीर बादल दी परशंसा कर रहे है ते कोई तिखे स्वाल वी कर रहे है ते जादा तर लोक सुखवीर बादल नो वदाईया दिन्दे नसराओं देने अदालत ने केंदरी शेरी हवाबाजी सकतर नो पुच्छ है कि चंडिगर दा हवाई अड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट है ते इतों रोजानना दो ही कमांतरी उडाना चाल दिया ने जदके गुरु की नगरी अम्री सरदे श्रीगुर रामदासी इंटरनाशनल एरपोर्ट तों रोजानना 14 कमांतरी हवाई उडाना चाल दिया ने बैंच ने चंडिगर हवाई अड़ी तो रोजाना कमांतरी उडाना दी सीमत संपर्क नू मंदपागा दास्तियां सकतर नू एसस बंदविच हल्फ नामा दायर करन लीके है यानि के केंदर नू जवाब देन दी लीके हा है पंजाब दे विच किसाना आड़तियां मिल मालकां अते कामयान उचों ने दी चुकाई दे विच पेशारियां समस्यामा दे खिलाफ आज ती अक्तूबर नू आमाद भी पार्टी दे वलों बीजेपी दे चंडिगर स्थेत मुख दफ्तर दाकिराओ कीता जाओगा इस दी जानकारी कैबनेट मंत्री अमन अरोडा ने दिती ते दस्या के आप लीडर ते वरकर स्वेरे 11 वजे सेक्टर 37 थे तब 12 थेटर नेड़े कठे होंगे उत तो बीजेपी दफ्तर वाला मार्च कड़नगे मंत्री अरोडा ने कहा के किंदर सरकार दी नीती बदला खोरी वाली है जान बुझ के हॉली लिफ्टिंग कर रही है ता जो किसाना ते कमिशन एजंटा नों मुश्कलांदा सामना करना पवे उना फिर इलजाम लाया के बीजेपी किसान अंदोलन दा बदला पंजाब दे किसाना तो ले रही है इस मसले ते किसाना दा विरोध भी लगातार जारी है पार्ति किसान यूनियन एकता उगराहा ने कल सुबी दे स्तारा जिल्यां दे विच्च परदान मंत्री नरींदर मो चारा जिवार ग्रुप दे वल्लोवी पंजाब दे सारे डेसी दफ्तरां दाकिराओ कीता गया चोने दी खरीद अते लिफ्टिंग दे काम दे विच तेजी ले और दी किसाना ने मांग कीती एसी तरह संजुकत किसान मोर्चा गैर सियासी ते किसान मजदूर मोर्चा ओ जथे बंदियां जिनना दी एगवाई दे विच शम्बू ते खनावरी बॉर्डर ते मोर्ची चाल रहे ने उनना दे वल्लोवी पंजाब दे विच फगवडा समेत 5 थामा ते मोर्ची लाए हो के किसान जाता मंडियां दे विच बैठनों मजबूरने जा फिर तर नियां दे बैठनों मजबूरने मंडियां दे विच लिफ्टिंग ना होण करके जदो सरकारी खरीद नहीं हो रही ता किसाना दी लोट प्राइवेट खरीदार भी कर रही ने ते ए निजी जड़ी खरीद दार ने जड़े मंडियां देवे चुको मरही ने, एमस्पी तो काट रेट ते, किसान ना तो चो ना खरे देने, जाहिर तौरते जदो एक मीन ने तो जड़ा किसान मंडी देविच बैठा होगा, जा पंदरावी दिन तो बैठा होगा, ओधी फसल नहीं विक रही, ता ओधे सामने बहुत सारे तरांदे स्वाल हों देने, ते खद्शे भी हों देने, कि किते मीन आ पैजावे, जड़ी फसल है, ओ खराब ना हो जावे, एससे डरों कई किसान मजबूर हो जान देने, ते काट रेट ते ही अपने चोनने दी बोली लवादन देने, खेती बड़ी ये दा नुकसान होगा, उदर चोने दी खरीदा ते पंड़ आरंदे मसले ते पंजाब रेणा हाई कोट ते वेचवी काल सुनवाई होई ते अदालत ने, के अंदर ते पंजाब सरकार नो हदायत कीती है, कि चोनने समधी मेटिंग करके तुरंत हल कड़े आ जावे, जनहि सनप्रीट से ने पटीशन विच दस है कि पंजाब सरकार ने हाले तक चोने दी खरीद शुरू नी कीती, जे फसलां दी खरीद समय सर ना हुई ता किसाना नू समय सरोना दी फसल दी अदाईगी नी होगी, जे जहां हंदा ता फसल दी रसमी ते गयर रसमी सरोतना तो लेग करजे दी अदाईगी विच देरी होगी, ते फिर नवी फसल ने नगद करजा मिलन दे विच होर देरी होगी, जी ते नाल सिर्फ किसान ना ते ही बोज पाऊगा, जो सूबे दी आर्थिकता दी रीर दी हड़ी हन, ते एना ही नहीं अगली फसल जैनके कंक दी बजाई दे विच भी देरी होगी, उन हाई कोट ने केंदर ते सूबा सरकारां दो मां ते इस मसले नू हल करन दी जिम्मेदारी पादती है, ते नाल ही पटीशन करता नू भी हाई कोट ने क्या है कि जे कत्ती एक्टूबर ने भी कोई हल नहीं निकला, ता तो सी मुड तो अदालत दा रुख कार सकते हो, इस दरिम्यान आमाद मी पार्टी दे अंपी मल्विंदर सिंह कंग ने इल्जाम लाया कि किंदर सरकार जान बुझ के किसाना नू परिशान करन दी नियत ने नाल इस सारा कुछ कर रही है, असी दा काने मार्च मी निविची मिला तो चौल चुकन दी खबर है कि जित तुसी वी मेक्सिको दी सरहाद रही गैर कानूनी तरीक्य नाल अमरीकाज दाखल होके उत्थी वसना चौन दे हो, ता त्या नाले फैसाल लेओ, क्योंके अमरीका ने ग्यारां सो पार्टी डिपोर्ट कर दतेने, अमरीका दी सरकार ने अपने मुल्क दे व खलके इना ते मुकदमावी चुलाया जा सकते हैं, अमरीका दे होमलेंड सेक्योर्टी वेपाग विच सरहदी ते इमिग्रेशन नीती दी सा, एक्सकतर रोयस बर्न स्टीन मरे ने ऑनलाइन मीडिया कॉन्फरेंस नो सुंबोधन कर दे हैं, के अमरीकी वित्ती वरे 2004 दे वि जों केडा पंजाब दा है, ते केडा किसी होर सुबे दा है, मरे ने कहा कि बाई एक तुबर नु चार्टर ओडान पंजाब दे हवाई अड़े ते ही उत्री सी, जहाँ आज दे विच करीब सौ वियक्ती स्वार सन, ते ना ग्यारा सो नो वक वक जहाँ जान दे विच नहीं सी, डिपोर्ट कीते ग्यारा सो व्यक्ती, अमरीका जो दाखलता होना चोंदे सी, इसान पर उथी रहन लियो ना कोड़े कोई कानून नी अदार नहीं सी, जड़े व्यक्ती वीजे दी मियाद पुगण मगरोंवी मुल्क च रहें देने, ता उनना नुवी देश ने क रेल गडडी रोकण वास्ते पटड़ी ते मोर्चा लाके शहीद होन्वाले पाईकरम सिंग अते पाईपरताप सिंग समेत साखा पंज़ा साहिब दे सारे शिहीतानों असी कोटान कोट परणाम कर दीहां साका पंजा साहिब सहन शीलता सूरबीरता ते कुर्बानी दी मिसाल है साका पंजा साहिब आपसी पाई चार्क सांज अते सेवा दी उधारन है ते अजादी लेई होए शांत में संगर्ष दी गाथावी है साका पंजा साहिब असल दिविच अमरी सर्दी गुरु के बाग मोर्चे दीही अगली कड़ी सी ए साका ओस वक्त वाप्रया सी जदों डेश वांड होन तो पहला अंग्रेजान दा राज सी अते अंग्रेजान दे हाथ ठोके बणे महानता ने गुरु करांते कबजा कीता होया सी साका पंजा साहिब गुर्द्वारा सुधार लहरते पंजाब चुचले पार्ती अजजादी दे संगर्ष दा एक एहमते महत्त पूरण हिस्सा बणया